जिए हां दोस्तो इस वक्त की बड़ी अपडेट तनु चेंडेल को लेकर जो की राखी सावन्थ की चलती फिरती सौतन मानी जा रही है इस वक्त ना सिर्फ सौतन बल्कि आपको बता दे बिन बियाही मा भी बताई जा रही है राखी सावन्थ के दौरा आपको बता दे राखी ने कई इल्जाम तनु चेंडेल पर लगाए है जो की आदिल की गल्फ्रेंड है रखेल है ऐसा हमारा नहीं बल्कि राखी सावन्थ का कहना है और आपको बता दे पबलिक का भी यही मानना है इतना सुनने के बावजूद जब अब अलबम जो है राखी राखी की सौतन तनु चेंडेल का जो है रिलेज हुआ है अब तो मीडिया में जो है वो आई है खुद से स्वयम आकर जो है अपनी सफाई दी है और साथी आदिल की भी सफाई दी है आपको बता दे तनु चेंडेल का साफ तोर पे कहना है मीडिया में आकर कि नरेंद्र अपने गाने की पर्मोशन के लिए मेडिया में आई थी और मेडिया में गाने की पर्मोशन के साथ जो है तनुच अंडेल ने बयान भी दिया आदिल खांदुरानी को लेकर और राखी सावन के बयान को लेकर जो इल्जाम तमाम इल्जाम जो है राखी ने लगाए तनुच अ नहीं बयान में क्या कुछ लिखा है तनु चंडेल ने वो भी screenshot जो है आप देख सकते हैं इस वक्त स्क्रीन के ऊपर ठीक इसमें लिखा हुआ है यह पोस्ट करने के बाद जो है आज खुद जो है तनु चंडेल आई सामने मेडिया के सामने और सारा बयान जो है मुह से भी बताया साथी सबूत भी दिया और कहा कि इस सबसे मेरा कोई लेना देना नहीं है राखी से जब भी मेरी बात हुई है अब तक तो मेरी बड़े ही प्यार से राखी से बात हुई है मेरी कोई दुश्मनी नहीं है और राखी भी मेरे से कोई दु कमेंट्स क्या कुछ कहा है तनू ने आदिल दुरानी को लेकर अपने बॉइफ्रेंट को लेकर साथ ही राखे सावंद को लेकर सुनिये जरा इस वीडियो के अंदर और इसे लेकर जो भी आपके विचार है जरूर कॉमेंट कीजेगा हर लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल क बहुत से बात की है कभी बत्तमीजी नहीं कि नहीं जो भी इस लेकिन जो भी बहुत है और जोब आप लोग समझदार हैं आप लोग अच्छे लोग है तो आप लोग खुद समझेंगे समझते होंगे कौन के साथ हैं पर दूसरा कि हर चीज को मैं क्लियर करने के लिए अगर कि नहीं मैं ऐसी महीं हूँ तो मुझे मैं क्या हूँ मुझे पता है तो मुझे नहीं लगता अभी कि मुझे कोई भी चीज आप लोग के सामने आके रखने चाहिए हाँ कि मुझे पिला तो